Software engineering में आज का हमारा टॉपिक है Software Maintenance. इस वीडियो में what is software maintenance आपको हम बताएंगे बढ़िया से। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पॉइंट क्या है, software maintenance is very important activity in an organization because we want to more better performance with our software. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए SoftwareMaintenance एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमने जो भी सॉफ्टवेयर अपने क्लाइंट को बना के दे दिया है, हम चाहते हैं कि हमारा सॉफ्टवेयर और अच्छे से काम करे, उसका परफॉर्मेंस और अच्छा हो। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर को मेंटेन करते हैं रेगुलर बेसिस पे। जैसे रियल लाइफ एग्जांपल समझाते हैं, Software Maintenance सॉफ्टवेयर को मॉडिफाई करने का एक प्रोसेस होता है जो कि कस्टमर को सॉफ्टवेयर को दे देने के बाद होता है। मान लीजिए हमने कस्टमर को सॉफ्टवेयर बना के दे दिया, अब कस्टमर चाहता है कि सॉफ्टवेयर में कुछ चीज़ें ऐड करनी हो, न्यू चीज़ें, या फिर चाहता है कुछ चीज़ें हटा दे, या फिर नई टेक्नोलॉजी के साथ उसमें इंटरफेस चेंज करे और यूज़र फ्रेंडली बनाए उसको, तो उस केस में हम सॉफ्टवेयर को मेंटेन करते हैं, वही कहलाता है Software Maintenance. सेकेंड पॉइंट देखो, software must be upgraded and maintain regular either depending upon the user requirement और चेंज इन टेक्नोलॉजी। या तो यूज़र रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर को अपग्रेड और मेंटेन करना ज़रूरी होता है, ठीक है, या तो नई टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर को मेंटेन करना ज़रूरी होता है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, मान लीजिए टेक्नोलॉजी चेंज हो रहा है और आप टेक्नोलॉजी के साथ आगे नहीं बढ़ रहे हैं, तब क्या होगा, आपका प्रोडक्ट धीरे-धीरे मार्केट से गायब हो जाएगा। रियल लाइफ एग्जांपल आप माइक्रोसॉफ्ट को लीजिए ना, एम एस ऑफिस स्टार्टिंग में 2003, 2007, 2009, ठीक है, 2013, 2016 का वर्जन यूज़ होता था। अभी लेटेस्ट वर्जन क्या है, 2019 यूज़ किया जा रहा। तो माइक्रोसॉफ्ट जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ता जा रहा वैसे वैसे अपने आप को क्या कर रहा, मेंटेन कर रहा, ठीक है, अपने सॉफ्टवेयर को वो मेंटेन कर रहा। अगर मेंटेन नहीं करेगा तो क्या होगा कि उसके जगह पे नया यूज़र फ्रेंडली वाला और आसानी से यूज़ होने वाला सॉफ्टवेयर आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए सॉफ्टवेयर को मेंटेन कर रहा है रेगुलर बेसिस पे, ताकि हमारे जो क्लाइंट है वो हमसे अलग ना हो, हमारे ही प्रोडक्ट को यूज़ करते रहे। थर्ड पॉइंट क्या है, software maintenance is needed to correct the errors in existing product, enhance the feature and try to port और implement the software into new platform. SoftwareMaintenance की ज़रूरत क्यों पड़ती है? जो भी हमारा प्रोडक्ट पहले से ही बना हुआ है उसमें जो भी एरर है उसको करेक्ट करने के लिए मेंटेनेंस करते हैं हम, और साथ ही साथ उसमें कुछ नए फीचर को ऐड करने हो तो हम मेंटेनेंस देते हैं, ठीक है। और हम चाहते हैं कि हमारा जो सॉफ्टवेयर हमने बनाया है वो एक प्लेटफॉर्म में ही रन कर रहा, मान लो विंडोज़ ओएस में ही रन कर रहा, हम चाहते हैं मैक ओएस में भी रन करे, एंड्रॉयड में भी रन करे, तब क्या होगा, हम उसको मेंटेन करेंगे और हम क्या करेंगे, उसको इस लायक बनाएंगे कि वो नए नए टेक्नोलॉजी नए नए प्लेटफॉर्म में रन करे, ठीक है। नंबर फोर्थ क्या है, in earlier days software maintenance was the most neglected area by an organization. पहले SoftwareMaintenance के ऊपर कोई ध्यान ही नहीं देता था, सब बोलते थे बना के दे दिया काम ख़त्म। लेकिन आज के टाइम पे but in current trend we provide more focus on software maintenance in comparison to software development.
सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से ज़्यादा आजकल software maintenance पे ध्यान दिया जा रहा है। मान लीजिए हमने एक सॉफ्टवेयर बना के अपने क्लाइंट को दे दिया, अब क्लाइंट चाहता है कि इसमें और चीज़ें आ जाए, तो अब इसका मतलब ये नहीं कि हम नया सॉफ्टवेयर बना के उसको फिर से दे देंगे। हम क्या करेंगे, उसी सॉफ्टवेयर को जो हमने डेवलप किया था उसी को मेंटेनेंस दे देंगे, उसी में चीज़ें ऐड कर देंगे, ठीक है। पहले के टाइम में क्या होता था, क्लाइंट का रिक्वायरमेंट आ रहा कि और नई चीज़ें ऐड करनी है, तो डेवलपर क्या करते थे, सॉफ्टवेयर नया सॉफ्टवेयर बना के फिर से दे देते थे अपने क्लाइंट को। लेकिन ऐसा आजकल नहीं होता, उसी सॉफ्टवेयर को मेंटेन करके उसमें नई चीज़ें क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐड करके आज हम दे देते हैं। इसीलिए software maintenance आज का बहुत ही कॉमन फैक्टर है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट से ज़्यादा फोकस किया जाता है इंडस्ट्री में, ठीक है। अब हम आपको बता रहे हैं टाइप्स ऑफ software maintenance, कितने टाइप से हम सॉफ्टवेयर को मेंटेन कर सकते हैं। पहला टाइप होता है corrective maintenance. ये क्या होता है, the problems reported by the user at a time of using the software product is called corrective maintenance. ऐसा प्रॉब्लम जो यूज़र के द्वारा फाइंड किया जाता है और डेवलपर को बताया जाता है, फिर डेवलपर उसको फिक्स करते हैं, उस तरह के प्रॉब्लम को हम, उस तरह के मेंटेनेंस को हम corrective maintenance बोलते हैं, ठीक है। और ये प्रॉब्लम यूज़र ही सिर्फ फाइंड करता है, ठीक है, जब वो सॉफ्टवेयर को यूज़ करता है और अपने डेवलपर को बताता है तो वो फिक्स करके दे देता है। सेकेंड है adaptive maintenance. ये क्या होता है, the adaptive maintenance describe it has the ability to run on different platform, different OS and change in GUI depending upon the user, depending upon the new software और हार्डवेयर। adaptive maintenance में क्या होता है, हम सॉफ्टवेयर को अपडेट तथा मॉडिफाई करते हैं ताकि हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो नए नए प्लेटफॉर्म में रन कर सके, नए ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ रन कर सके, नया जीयूआई हम प्रोवाइड करते हैं अपने सॉफ्टवेयर को, ठीक है। इस तरह का मेंटेनेंस को हम बोलते हैं adaptive maintenance. और adaptive maintenance डेवलपर के द्वारा किया जाता है, ठीक है। डेवलपर खुद ही अपने प्रोडक्ट में कुछ चीज़ें, नई चीज़ें लाना चाहता है या फिर उसके इंटरफेस को चेंज करना चाहता है, तब वो किया जाता है adaptive maintenance. थर्ड हो गया perfective maintenance. ये क्या होता है, this maintenance will describe that a software should be support new feature, different functions and we can extend the software according to user requirement. Perfective maintenance क्या होता है, इसमें हम सॉफ्टवेयर को लंबे टाइम तक यूज़ कर सके इसलिए सॉफ्टवेयर को अपडेट और मॉडिफाई करते हैं, ठीक है, ताकि हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो लंबे टाइम तक मार्केट में रहे और उसे यूज़र यूज़ करे। तो इस तरह के मेंटेनेंस को हम क्या बोलते हैं, perfective maintenance. अब आपको बता देते हैं software maintenance की ज़रूरत क्यों पड़ती है। सबसे पहला ज़रूरत एरर्स को हटाने के लिए, एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट से एरर को हटाने के लिए software maintenance की ज़रूरत पड़ती है। सेकंड, सॉफ्टवेयर के डिज़ाइन को इम्प्रूव करने के लिए software maintenance की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए हम चाहते हैं अपने सॉफ्टवेयर का यूज़र इंटरफेस और ज़्यादा अच्छा बनाना और यूज़र फ्रेंडली करना चाहते हैं, तब सॉफ्टवेयर को मेंटेन करना पड़ेगा।
थर्ड, ऑप्टिमाइज द कोड, जिससे कोड फास्टर रन करे। जैसे हम चाहते हैं कि पुराने लेंदी कोड को हटा के उसके जगह कुछ नया कोड, लाइन ऑफ कोड लिख दें जो कि कम लाइन का भी हो और अच्छा भी हो समझना, और वो जल्दी एग्जीक्यूट करे और हमारा सेम काम कम लाइन ऑफ कोड में ही हो जाए, तो उस केस में भी हम सॉफ्टवेयर को क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं। नंबर फोर्थ, हम चाहते हैं कि अनवांटेड साइड इफेक्ट से हमारे सॉफ्टवेयर को बचाया जाए, तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, सॉफ्टवेयर को मेंटेन करते हैं। तो ये कुछ की फैक्टर थे सॉफ्टवेयर को मेंटेन करने के। तो ये हो गया हमारा Software Engineering में software maintenance, जिसमें हमने आपको बताया कि सॉफ्टवेयर को हम मेंटेन क्यों करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।